हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपी के यूट्यूब चैनल स्टॉक मार्केट अपडेट्स में जो भी साथी हमारे इस चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं वो प्ली इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर वीडियो का मिला था पिछले पांच दिन में आप देख सकते हैं लगातार अपर सर्कित में एक एक महीने में कमपनी में लगभग 170 परसेंट से जादा की तेजी हमें बनती हुई दिख रही है इससे पहले भी मैंने जब यह स्टोक 8-9 रुपे पर था तब भी इसके बारे में एक वीड इसका वर्क है और जो इवी सेग्मेंट में यह काम कर रहे हैं उसकी वजह से इस कंपनी हमें हमें अच्छा खासा फ्यूचर के लिए यह तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है छे महीने की बात करें तो आप छे महीने में देख सकते हैं 340 परसेंट के रिटरंस वहीं एक किये हैं चलिए directly मैं आपको numbers पर ले जाता हूं और हम अभी यही directly numbers को discuss करते हैं तो चलिए आपको थोड़ा यहां सायद visibility में थोड़ा issue हो सकता है बट चलिए अब start करते हैं अगर मैं पिछले means यहां पर यह मेरे पास पिछले साल जो same quarter था उसका data है और यह जो last quarter था उससे हम comparison करेंगे सबसे पहले हम देख सकते हैं total revenue तो total revenue दोस्तों इस quarter में 2542 यह lakhs में quantity है इतना आया है जो कि पिछले quarter में 1149 था means आप देख सकते है quarter on quarter जो double से भी ज़्यादा revenue company ने generate किया है वही last year इस same quarter में जो यह revenue था वो 4941 lakhs का था means आप देख सकते है quarter quarter on quarter तो हमें improvement दिख रही है लेकिन पिछले साल अगर इस साल से comparison करें तो हमें गिरावट नजरा रही है पिछले साल में यह काफी ज़्यादा था इस समय जो revenue था अब हम बात कर लेते हैं revenue के बात बात आती है खर्चों के उपर total expenses इस quarter में 2510 lakhs के company ने expense किये हैं पिछले same quarter मे यह 3890 थे और पिछले last quarter में 1170 थे अब बात आती है profit loss अगर हम इस for the period देख सकते हैं तो इस साल means इस quarter में 31 lakh का company ने profit generate किया है जो कि पिछले quarter में 22 lakh था और last year same quarter में 50 lakh था means वही है कि quarter on quarter जो results है जो profit है उनमें हमें growth दिख रही है but year on year हमें यहां गिरावट नजर आ रही है earning per share आप देख सकते हैं इस quarter earning per share 0.006 आया है जो कि पिछले quarter में 0.0043 था means पिछले quarter से ज़्यादा है और उससे last year same में 0.01 था तो overall अगर मैं performance की बात करूँ तो जो उर्जा global share के results है इसमें हमें quarter on quarter double से ज़्यादा की jump हमें दिख रही है revenue में भी jump है profit में भी jump है earning per share में भी jump है but year on year basis जो इस समय जो results आए हैं उसमें हमें गिरावट नजर आ रही है इसके अलावा मैं आपको official websites के माद्यम से भी यह चीज़ें दिखा सकता हूँ आप यहां देख सकते हैं दिसंबर का जो data है वो same 24.95 क्रोड मींस इतनी sales हुई है operating profit आप देख सकते हैं 58 0.58 क्रोड का हुआ है net profit 0.31 क्रोड पिछले quarter से हमें improvement नजर आ रही है लेकिन इस means जो year on year data है उसमें हमें गिरावट नजर आ रही है तो overall अगर बात करें तो ठीक ठाक company के जो results हैं वो हमारे सामने आए हैं कोई ज़्यादा बड़ा दमाका हमें देखने को नहीं मिला है अगर मैं अपने लिहाद से बात करूं तो मुझे इस company से कुछ ज़्यादा expectations नजर आ रही थी अब देखने लाया कि यह होगा कि जब मंडे को बजार उपन होते हैं तो कैसा बजार इनके जो results हैं उनको appreciate करता है वहीं अगर promoters की बात करें share holding pattern में तो promoters ने पिछले साल दिसंबर से इस साल तक थोड़ी सी हिस्चेदारी अपनी बढ़ाई है वहीं डियाइज 0. 0.01 है एफाई कि इसमें कोई बड़ी holding नहीं है जो पहले थी वो भी उने कम कर दी है दोस्तों देखिए हुर्जा गलोबल जो यह share है no doubt in future के लिए यह काफी अच्छी एक company है और जो future segment है उसके लिए ही इसमें पैसा लगाया जा रहा है एक और बात मैं आपको clear कर देता हू जैसे कि अभी जो इनके पास revenue है वो सिर्फ solar power से ही इनके पास revenue आ रहा है electric जो विकल है जो means जिसमें electric चीजों में यह business कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं उन चीजों से अभी तक इनके पास revenue नहीं आ रहा है यह बात आपके mind में clear होनी चाहिए क्योंकि आप इसकी अगर investor ह हैं तो आपको company की पलपल की update के बारे में पता होना चाहिए आगे देख लेते हैं volume थोड़ा analysis का हम देख लेते हैं तो volume trading का जो पिछले कुछ दिनों में हम अगर देखें तो आप यहां देख सकते हैं कि पिछले कुछ दिनों में जो volume का data है पिछले अगर एक मंत की average बात क करें तो 70 lakhs quantity trading हो रही थी कल 31 lakhs के quantity trade हुई है तो quantity में भी कहीं न कहीं थोड़ी सी गिरावट हमें यहां नजर आ रही है तो अगर मैं अपने point of view से बात करूं तो personally मुझे company के जो results है वो उतने शांदार नहीं दिखें हैं जितने की expectations बजार भी कर रहा था और हम भी कर रहे थे कि company अच्छे results पेश कर सकती है no doubt quarter on quarter जो company ने जो growth दिखाई है वो काबिले तारिफ है company के revenue में double से भी जादा हमें growth देखने को मिली है वहीं company का profit भी jump किया है but year on year basis अगर आप बात करें तो company का revenue भी वो भी काफी कम हुआ है और company का जो profit है वो भी काफी हमें कम होता हुआ दिखा है तो चलिए अब तो Monday को ही कल जब बजार open होंगे तब ही हम देखें ये कि बजार इनके results को कैसे appreciate करता है तो दोस्तों आपकी इनके बजार पर क्या राए है आप भी मुझे comment section में जरूर देना क्या आपको लगता है कि share में आगे भी तेजी जारी रहेगी क्योंकि काफी जादा ये पिछले एक मन्त में share जादा भाग चुका है और ये जो चीजी है ये पहले ही बजार expect कर रहा था कि company के जो results है वो धमाकेदार हो सकते हैं तो देखते हैं company के जो results है उनको कैसे market इसको appreciate करता है या stock में हमें profit booking देखने को मिलती है ये तो बात जब मजार open ह होंगे तब ही पता चलेगी आपकी क्या राय है company के results को लेकर आप मुझे comment section में जुरूर बताना वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना मिलते हैं कि वीडियो में तब तक के लिए take care